रोजमेरी जबेबी ये 1968 की साइकोलोजिकल होरो फिल्म में डिरेक्टिट बाय रोमन पोलंसकी एरा लेविन की सेम नाम की बेस्ट सेलिंग नॉवेल की उपरे फिल्म आधारीत है रोजमेरी जबेबी में शहर में रहने वाले रोजमेरी और गाय इस कपल की कहाने दिखाई गई है रोजमेरी को एक बहुत ही मासूम और परफेक्ट ऐसी ट्रेडिशनल हाउसवाइप फिल्म में दिखाया गया है जिससे बस अपने पती और घर से मतलब है वो हर समय घर को वेल मेंटेन रखती है अपने पती से बहुत प्यार करती है और उसकी एक भी बात को वो कभी टालती नहीं है ऐसी एक परफेक्ट हाउसवाइप रोजमेरी को फिल्में दिखाया है अब उसका ऐसा सौबा फिल्म में क्यों दिखाया है इसके बारे में हमें बाद में पता चलता है उसकी जो पती है गाय वो एक स्ट्रॉगलिंग एक्टर है उनको हमें एक डॉमिनेंट हस्बंड भी कह सकते है क्योंकि बार से तो हमें दिखाई देता है कि वो अपने पतनी से बहुत प्यार करते हैं लेकिन अंदर से उनका ज़्यादातर फोकस अपने करियर के उपर है एक प्रकार से पुरुष प्रतान समाच का एक प्रतिक के रूप में गाय को फिल्म में दिखाया है कुछ पती ऐसे होते हैं जो अपने आपको घर में प्रभावशली दिखाने के लिए पतनी की उपर हवी हो जाते हैं जाने या अनजाने में बिल्कुल ऐसा ही कैरेक्टर गाय का फिल्म में दिखाया गया है रोजमेरी को हम एक रियलिस्टिक होरो फिल्म कह सकते हैं इस फिल्म में कही पर भी आपको कोई special effects नजर नहीं आएंगे ना ही कोई भयानक से चहरे नजर आएंगे और ना ही फिल्म में कही पर भी जम्सकेर्स का यूज किया है लेकिन फिर भी ये फिल्म हमें real situations का यूज करके इस प्रकार से डराती है कि वो दहशत वो टेरर हम अपने अंदर तक फील करते हैं रोजमेरी और गाय शेहर में एक नए अपार्टमेंट में शिफ्ट होते हैं वहाँ पर वो अपना पहला बेबी प्लान करते हैं प्रेगनेंट होने के बाद में रोजमेरी को ये डर सताने लगता है कि उसके बेबी को कोई मारना चाता है या शेतानी रिचुल्स में कोई उसके बेबी का यूज करना चाता है रोजमेरी का कैरेक्टर हमें बहुती ज़्यादा जैन्योन लगता है मतलब देखिए रियल लाइफ में एक प्रेगनेंट लेडी जिन जिन प्रॉब्लेम्स को फेस करती है जो जो डर उसे अंदर से सताते हैं बिलकुल उसी प्रकार के प्रॉब्लेम्स और डर का रोजमेरी इस फिल्म में सामना करती है और उन्ही एक्स्ट्रीम ऐसी कंडिशन्स क यूज करके ये फिल्म हमें डराती है जैसे कि वेट लॉस होना पेट में बहुती दर्द होना उपर से उसके जो पती है वो भी उसके साथ ठीक से बात नहीं करते हैं उनके जो नेबर से मिस्टर और मिसिस कास्टर वेट्स वो भी उनके घर में बार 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 आकर रोजमेर को जो डॉक्टर है अबरहायम सेपरस्टीन उन्होंने भी वाइटमिन पिल्स की जगह पर रोजमेरी को मिसेस कास्टवेट के द्वारा बना कर दिये गए एक बहुत ही घटिया से टेश्ट वाले ड्रिंक को लेने के लिए कहा था और इन सब बातों के बीच में रोजमेरी को बस एक ही डर सता रहा होता है कि उसके बेबी को कोई तकलीफ ना हो वो बस किसी भी तरीके से अपने बेबी को सेफ रखना चाहती थी और इसलिए जब वो डॉक्टर चेंज करने का सोचती है तो उसके अंदर बस एक ही बात का डर सता था है कि कही कोई दूसरा डॉक्टर उसे एबरोशन करने की सला न दे दे इस प्रकार के बहुत ही भयानक से ऐसे मानसिक तनाव मैंसे वो उस समय गुजर रही थी और उसका वो दर्द, परिशानिया, वो टेंशन, हम खुद अपने अंदर फील करते हैं जब उसके नेवर्स कास्टवेट्स के अलावा, मिस्टर हच या फिर उसकी जो दूसरी सहे लिया है वो रोजमेरी से आकर के मिलती है न तो एक प्रकार से हम सेफ फिल करने लगते हैं कि चलो कोई अच्छा विक्ति, कोई अपना रोजमेरी के साथ आकर के मिल रहा है इस प्रकार का अटेच्मेंट, कनेक्शन हम रोजमेरी के के साथ फिल में फिल करते हैं, महसूस करते हैं जब गाय रोजमेरी से कहता है कि चलो हम बेबी प्लैन करते हैं उसके बाद में जब रोजमेरी को पता चलता है कि वो प्रेगनन्ट है उस समय एकदम बच्चों की तरह रोजमरी का खुश हो जाना उसके बाद में जब एक दिन सुभा सुभा रोजमरी उठती है तो उसको अपने उसके पूरे शेर पर नाखुनों के निशान दिखाई देते हैं उसके साथ संबंध रखने के लिए जबरदस्ति की गई है लेकिन फिर भी वो गाए के उपर नाराज नहीं होती है जब कास्टावेट्स के द्वारा उसे एक डिजर्ट दिया जाता है खाने के लिए उन दोनों को तो उसे वो dessert पसंद नहीं आता है वो और वो नहीं खाती है तो एकदम से गाय नाराज हो जाता है कि वो क्यों नहीं खा रही है तो उसे खुश करने के लिए वो dessert खाने लग जाती है उसके बाद में जब डॉक्टर चेंज करने की बात आती है घर में पार्टी रखने की बात आती है तो गाय हमेशा उसे मना करता रहता है इतना सब कुछ होते हुए भी रोजमेरी बिल्कुल उसके उपर नाराज नहीं होती है और उसे समझाने की कोशिश करती है और अंदर ये अंदर वो तडपती रहती है घुटती रहती है और इन सब बातों की वज़े से सच में हम रोजमेरी के कैरेक्टर के प्यार में पढ़ जाते है बहुत ही ज़दा खुबसूरती के साथ उसका कैरेक्टर डेवलक्मेंट फिल्म में किया गया है और इसलिए रोजमेरी के साथ क्या होगा यह बात हमेशा हमें अंदर से डराती रहती है फिल्म देखते समय इन सब बातों के अलवा एक और बात जो मुझे इस फिल्म के सबसे बढ़िया लगती है वो यह कि यहाँ पर जितनी भी निगेटिव कैरेक्टर से फिल्म है उनका जो रियक्शन है वो हमें सबसे ज़्यदा सरफ्राइज करता है मतलब देखिए जब जब भी हमें ऐसा लगता है कि रोजमेरी को किसी निगेटिव कैरेक्टर से कोई खत्रा है और हम अंदर से बहुत ही ढर जाते है पता नहीं अब रोजमेरी के साथ क्या होने वाला है इस प्रकास से जब हम अंदर से डर जाते हैं उस समय वो निगेटिव कैरेक्टर आ करके बहुत ही शांती से रोजमेरी के साथ प्यार से बात करने लगता है और ये बात सच में हमारे लिए बिलकुल ही unexpected रहती है फिल्म में वैसे कोई ज़्यादा suspense नहीं है हमें पहले ही पता चल जाता है कि यहाँ पर कौन को negative character है और कौन ये सब कर रहा है हमें पहले ही पता चल जाता है लेकिन फिर भी ऐसी ऐसी बाते फिल्म में reveal होती जाती है ऐसे-ऐसे कुछ surprise हमें ये फिल्म देती जाती है जो हमारे लिए बिलकुल ही unexpected रहते हैं जो हमने बिलकुल सोचा नहीं होता है और इस फिल्म का जो ending है वो तो सच में बहुत ही ज़्यादा surprising और shocking और unexpected है यानि इन सभी negative characters का शान्त रहना प्यार से बात करना ये हमें सबसे ज़्यादा परिशान करता है क्योंकि हम समझें नहीं पाते कि आखिर इनकी दिमाग में चल क्या रहा है आजकल जितनी भी horror films बनती है उनमें ज़्यादा तर special effects का यूज़ करके डराओने चेहरे दिखा कर, jump scares का यूज़ करके, loud music का उपयोग करके हमें डराया जाता है लेकिन real situations का यूज़ करके डराने वाली horror films आजकल बहुत ही ज़्यादा कम बनती है और इसलिए Rosemary's Baby आपको एक बार तो ज़रूर देखनी चाहिए मैं इस film को दूँगा 10 out of 10 stars दोस्तों गर आपने फिल्म देखी तो आपको एक फिल्म कैसी लगी मुझे अपनी चे कमेंट में ज़रूर बताइए और अगर आपने भी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्ली चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए इस वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद जेहिंद वंदे मातरम